दोस्तों देख सकते हैं ये वीवो का एंड्रॉयड वर्जन 13 है जिसमें इसका FRP लगा हुआ है दोस्तों। और मैं ऐसा ट्रिक बताने वाला हूँ जो आपको वीवो के बहुत सारे फ़ोनों में ये वर्क करेगा। वाई सत्रह एस है, वाई सत्ताईस है, वाई सत्ताईस एस है, वाई छत्तीस है, ये सब मॉडल पे वर्क करेगा। तो स्वागत है दोस्तों आप सभी का हमारे चैनल mobile tech deep में। दोस्तों आज हमारे पास आया हुआ है वीवो का Y27 मॉडल है, ये देख सकते हैं दोस्तों। इसमें FRP लगा हुआ है और यूट्यूब पे भी बहुत सारे वीडियो डला हुआ है और हो सकता है कोई आपको आ, किसी का सॉल्यूशन आप में वर्क कर जाए, लेकिन मैं आपको अलग मेथड बताने वाला हूँ। तो आइए जानते हैं इस वीडियो पे, तो वीडियो पे बने रहें और वीडियो को स्किप ना करें। और देख सकते हैं यहाँ पर गूगल लॉक लगा हुआ है, तो हम आपको एकदम अलग मेथड से बताने वाले हैं। तो इसके लिए आपको सबसे पहले क्या करना है दोस्तों, फ़ोन को आपको किसी भी एक वाईफाई से आपको कनेक्ट हो जाना है। जैसे कि मैं अपने वाईफाई से कनेक्ट हो जा रहा हूँ। उसके बाद आपको आ, मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूँ। ये हमारा देख सकते हैं यहाँ पर वेरीफाई पिन मांग रहा है, तो हमको तो इसका पिन पता नहीं है, तो हम इसको बाईपास करेंगे। तो इसके लिए आपको क्या करेंगे, सबसे पहले आपको होम स्क्रीन पे आ जाना है दोस्तों। पूरा आपको होम स्क्रीन पे आना है। आने के बाद यहाँ पर आकर इस सेकंड वाले ऑप्शन पे आकर आपको टॉक बैक को ऑन कर लेना है दोस्तों। यहाँ पर जैसे आप टॉक बैक ऑन करते हैं तो आपको क्या करना है, सीधा एल ऐसा बना लेना है। इसके बाद आपको क्या करना है, स्क्रीन सर्च पे आना है आपको। ये सीधा एल बनाने के बाद आपको स्क्रीन सर्च जो दिख रहा है ये वाला डबल टैप यहाँ पे करना है। उसके बाद आपको ये ऑप्शन आ जाए। उसके बाद नीचे के बाद आपको ये लैंग्वेज सेटिंग का जो ऑप्शन है इस स्पेस बार के बाजू में ये वाला नीचे के साइड पे आपको मैं दिखा रहा हूँ, ये थोड़ा सा फोकस करके आ, ये वाला जो ऑप्शन है स्पेस बार के बाजू, इसको डबल टैप कर लेना है। डबल टैप करने के बाद नेक्स्ट कर लेना है दोस्तों। इसमें जैसा कि मैं इसमें नेक्स्ट कर रहा हूँ, ये डबल टैप करना है। फिर नीचे की साइड, फिर फिर से नीचे की साइड पे आपको फिर डबल टैप करना है, फिर ये ऑप्शन आ जाएगा। फिर जो वन लिखा हुआ उसको सिंगल टैप कर लेना है। सिंगल टैप करने के बाद फिर दूसरा ऑप्शन आएगा वन और टू को टैप करने के लिए एक साथ दो फिंगर से आपको टैप करना है दोस्तों। जैसा कि मैं आपके दो फिंगर से एक साथ टैप कर रहा हूँ। इसके बाद फिर एक और आ जाएगा वन और फोर को टैप करने के लिए, तो दो फिंगर से करना है इसको। जैसा मैं कर रहा हूँ दोस्तों वैसे ही आपको करना है। देख सकते हैं फिर से तीन फिंगर से आपको टैप करना है, तो तीन तीन फिंगर से आपको ऐसा टैप कर लेना है, सिंगल टैप। फिर नीचे से फाइव को ऊपर स्लाइड कर लेना है, फिर ऊपर से नीचे से साइड स्लाइड कर लेना है दोस्तों। फिर इधर साइड से इस साइड पे स्लाइड कर लेना है। ऐसा करने से आपका सेटिंग इनेबल हो जाएगा दोस्तों। फिर इधर से उधर की ओर आपको स्लाइड कर लेना है। फिर आपको टू फिंगर से ऊपर के साइड स्लाइड कर लेना है।
जैसा स्क्रीन पे दिखाते जाएगा दोस्तों ऐसा आपको करना है इसमें। तो इसके बाद आपको करना है थ्री फिंगर से ऊपर के साइड आपको स्लाइड कर लेना है दोस्तों। ये ऐसा थ्री फिंगर से करने के बाद फिर कोई ऑप्शन आएगा दूसरा, उसको आपको फिर से कर लेना है। तो थोड़ा सा वेट कर लेना है, कई बार थोड़ा सा जल्दी आ जाता है। जैसे ऊपर फिर ऊपर से नीचे के साइड पे आपको स्लाइड कर लेना है। ये अभी आ गया। अब हमारा सेटिंग का ऑप्शन आ गया, तो आपको सेटिंग पे ओ, सेटिंग को डबल टैप कर लेना है। इसको डबल टैप कर लेना है। सेटिंग हमारा ऑन हो चुका है दोस्तों। अब इसके बाद आपको क्या करना है, पूरा यहाँ से आपको बैक हो जाना है दोस्तों। हमारा ये लगभग आपका फिफ्टी परसेंट आपका ये काम हो चुका है। अब यहाँ से हम पूरा बैक होएंगे हो जाएंगे और यहाँ से हम टाल्क बैक को ऑफ कर देंगे दोस्तों। ये हमारा यहाँ से टाल्क बैक ऑफ हो गया है। अब पूरा हम फिर से बैक हो जाएंगे। बैक होने के बाद हम यहाँ से फिर से हम नेक्स्ट करेंगे दोस्तों। यहाँ से हम स्टार्ट पे स्टार्ट करेंगे, फिर स्टार्ट करेंगे, फिर नेक्स्ट करेंगे। नेक्स्ट करने के बाद आप यहाँ से थोड़ा सिंगल एक बार बैक कर लेना है दोस्तों। एक बार बैक करने के बाद आपको ये वाईफाई का ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ से ऐड नेटवर्क में आएंगे। ऐड नेटवर्क में आने के बाद दोस्तों ये हमारा सेटिंग आ चुका है। अब यहाँ से ऊपर वाला सेटिंग को ओपन कर लेना है। यहाँ से आने के बाद सबसे नीचे के साइड पे आना है और यहाँ पर देखेंगे एसेसिबिलिटी मेनू, इसको आपको ओपन कर लेना है, ओके कर लेना है। फिर ये हमारा ये स्क्रीन पे आ जाएगा एसेसिबिलिटी का सेटिंग। अब इसके बाद आपको उसको टैप करके आपको वॉइस असिस्टेंट में जाना है और यहाँ पर आपको बोलना है ओपन फ़ोन सेटिंग। जैसे हम ओपन फ़ोन सेटिंग बोलते हैं हमारा सेटिंग ओपन हो जाएगा दोस्तों, देख सकते हैं। फिर इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको रीसेट का ऑप्शन वर्क नहीं करेगा तो हम सीधा पॉइंट पे आते हैं। हमको जाना है फ़ोन क्लोन पे, नीचे की साइड पे है, फ़ोन क्लोन पे जाएंगे। फ़ोन क्लोन पे जाने के बाद यहाँ से आपको टिक करके एग्री करके आपको टिक करके एग्री कर लेना है। यहाँ से आपको ये ऊपर ओल्ड है, ये नीचे न्यू है, तो न्यू फ़ोन आपको सेलेक्ट कर लेना है। फिर एंड्रॉयड को सेलेक्ट कर लेना है ऊपर से। इसके बाद सेट नाउ कर लेना है। इसके बाद यहाँ पर लोकेशन सेटिंग मांग रहा है तो ये ऑफ है तो इसको ऑन कर लेना है। तो हम ऑन करने के बाद फिर से एंड्रॉयड पे जाएंगे, फिर से गोइट करेंगे। गोइट करने के बाद दोस्तों यहाँ पर अलाउ करने का ऑप्शन आएगा, तो अभी आपको जैसा जो जो अलाउ करने का ऑप्शन है उसको अलाउ कर लेना है। फिर ये हमारा स्कैनर का ऑप्शन आ जाएगा, तो हम इसको साइड में रख देते हैं। और आपको कोई भी एक फ़ोन और लगेगा साथ में इसको अनलॉक करने के लिए दोस्तों, आप कोई भी फ़ोन ले सकते हैं। और दूसरे फ़ोन में आपको क्या करना है दोस्तों, आपको जाना है प्ले स्टोर पे। प्ले स्टोर पर जाने पर दोस्तों आपको यहाँ पर सर्च करना है एक्टिविटी लॉन्चर। देख सकते हैं एक्टिविटी लॉन्चर, ये आपको सर्च कर लेना है। मैं आपको सैम्पल भी दिखा दे रहा हूँ इसका एप्लीकेशन का, मैं यहाँ पर ऑलरेडी डाउनलोड करके रख चुका हूँ। ये आप एक्टिविटी लॉन्चर आपको डाउनलोड कर लेना है। और एक और एप्लीकेशन का आपको ज़रूरत रहेगा जिसका नाम है ईजी शेयर।
अगर आपके पास वीवो का फ़ोन है तो आपको इंस्टॉल करने की ज़रूरत नहीं है, ऑलरेडी ये रहेगा। ये देख सकते हैं ये इजी शेयर है। तो आपको क्या करना है दोस्तों, पहले आपको इजी शेयर को ओपन कर लेना है। यहाँ से हम इजी शेयर को ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, आपको जाना है फ़ोन क्लोन पे, नीचे के साइड पे ये वाला, यहाँ पर आपको ओल्ड फ़ोन सेलेक्ट कर लेना है दोस्तों, ऊपर वाले ओल्ड फ़ोन करने के बाद दोस्तों यहाँ पर बारकोड आ जाएगा और इस बारकोड को दोस्तों जो आपके जो FRP लगा हुआ है उस फ़ोन से इसको स्कैन कर लेना है जहाँ पर कैमरा ओपन है। तो जैसे मैं इसमें ओपन कर कैमरा को से स्कैन कर ले रहा हूँ, फ़ोन हमारा ये देख सकते हैं कनेक्टिंग हो रहा है और हमारा फ़ोन कनेक्ट अभी हो जाएगा दोस्तों। देख सकते हैं यहाँ का जितना भी डाटा है पूरा इसको स्कैन कर रहा है इसको वहाँ पर ट्रांसफ़र करने के लिए। लेकिन हम दोस्तों हमको यहाँ पर सबको ट्रांसफ़र नहीं करना है, तो वीडियो की स्किप ना करें, नहीं तो आपको समझ नहीं आ पाएगा कि कैसे करना है, क्या करना है। फिर बाद में आप बोलोगे कि FRP नहीं हो पा रहा है। तो आपको क्या करना है, यहाँ पर जितना भी सेलेक्ट आप सेलेक्ट है उस सबको आपको अनटिक कर देना है, पूरा जितना भी आपका यहाँ सेलेक्ट है, क्योंकि हमको डाटा पूरा भेजना नहीं है, सेंड नहीं करना है, हमको बस जो काम का है वही का वही उसी को ही भेजना है। तो आपको क्या करना है, सबको अनटिक करने के बाद जो एप्लीकेशन है इसको ओपन करके यहाँ यहाँ पर भी पूरा सेलेक्ट है उसको डी ऊपर से डी सेलेक्ट कर देना है और सबसे ऊपर में जो एक्टिविटी लॉन्चर है उसको ही टिक करके आपको ओके करना है। जैसा कि मैं यहाँ से ओके कर दे रहा हूँ, इसको टिक करके ओके कर देता हूँ। ये ओके करने के बाद दोस्तों इसको आप नेक्स्ट कर देंगे इसको, और इसको इसको सेंड करने के लिए आपको यहाँ का पासवर्ड मांगेगा, जिस फ़ोन में आप जो पासवर्ड है उसको आपको डाल देना है और यहाँ से आपको फिर से ओके कर देना है और स्टार्ट स्टार्ट क्लोनिंग कर देना है दोस्तों। यहाँ से स्टार्ट क्लोनिंग करेंगे तो उधर आपका उस फ़ोन पे देख सकते हैं ट्रांसफ़र हो रहा है और यहाँ से हमारा सक्सेसफुल हो चुका है। यहाँ से आप डन कर देंगे। डन करने के बाद दोस्तों इस, इस फ़ोन को आपको ये फ़ोन आपको साइड में रख देना है। अब इसका काम हो चुका है। एक बार अब ज़रूरत पड़ेगा दोस्तों उस फ़ोन का, तो यहाँ देख सकते हैं हमारा एप्लीकेशन यहाँ पहुँच चुका है। तो ये आपको ऊपर के साइड पे ये हिस्ट्री में आएगा। हिस्ट्री में जाने के बाद एप्लीकेशन पे जाना है। ऐप में जाने के बाद ये दोस्तों एक्टिविटी लॉन्चर को यहाँ से ओपन कर लेना है, फिर यहाँ से ओके कर देना है दोस्तों। ओके करने के बाद ये थोड़ा सा इसमें समय लेगा डाउनलोड लोडिंग लेने के लिए। लोडिंग लेने के बाद दोस्तों आपको जाना है एंड्रॉयड सेटअप पे। एंड्रॉयड सेटअप पे जाने के बाद दोस्तों यहाँ पर बहुत सारा ऑप्शन दिख रहा है आपको, जहाँ जिसको आपको टिक करना है। मैं आपको अच्छे से आपको दिखाने वाला हूँ। आपको जहाँ पर लॉक का सिंबल ना हो, जैसे कि आप देख रहे हैं ये इसमें लॉक का सिंबल नहीं है, com dot Google Android setup wizard, ये आपको इसको टिक करके आगे बढ़ना है दोस्तों। यहाँ से आपका मेन पॉइंट आ जाता है दोस्तों। यहाँ पर आपको बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है, नहीं तो आपको समझ समझ नहीं आ पाएगा।
Incoming call from Bharati service identified by Truecaller.
तो यहाँ से आपको नेक्स्ट करना है, फिर स्किप कर लेना है। यहाँ से गेटिंग your phone ready का ऑप्शन ये आ जाएगा। आपको इस जगह पे आपको स्किप नहीं करना है दोस्तों। यहाँ पर आपको ये देख सकते हैं कॉपी और डाटा, यहाँ पर आपको क्या करना है, नेक्स्ट करना है दोस्तों। फिर आपको फिर से फिर से आपको यहाँ पर नेक्स्ट कर देंगे।
ये नेक्स्ट किए। अब यहाँ पर आपको नो केबल कर लेना है, नो केबल करना है, नो करने कॉपी विदाउट केबल कर लेना है यहाँ से। फिर आपसे यहाँ से आपको फिर से नेक्स्ट कर लेना है। नेक्स्ट करने के बाद दोस्तों यहाँ पर चेकिंग इन्फो करेगा। इसके बाद आपको फिर ये हमारा वेरीफाई का ऑप्शन आ जाएगा। तो आपको यहाँ पर नेक्स्ट कीबोर्ड पे आना है सेकंड वाले में, और यहाँ पर आपको डालना है ये वाला नीचे का ऑप्शन है use my verify Google account, उसको नीचे वाले को। फिर यहाँ से आपको क्या करना है, नेक्स्ट कर देना है यहाँ से फिर से, फिर यहाँ से आपको नेक्स्ट कर देना है दोस्तों। ये हमारा सेटअप यहाँ पर इस फ़ोन का भी फ़िलहाल कंप्लीट हो चुका है। अब आए अब आएंगे हम दूसरे फ़ोन पे, वहाँ से हम अपना जो गूगल अकाउंट है वहाँ का अकाउंट उस फ़ोन पे अभी ट्रांसफ़र करेंगे दोस्तों। तो आपको क्या करना है, यहाँ से पूरा इसको सेटअप वो कर लेते हैं और यहाँ से आपको जाना है गूगल एप्लीकेशन पे। ये हमारा गूगल एप्लीकेशन है। यहाँ से आप सर्च बार में आना है। सर्च बार में आने आने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, सेटअप माई डिवाइस आपको यहाँ से सर्च कर लेना है। सेटअप माई डिवाइस, ये देख सकते हैं ये आ चुका है सेटअप माई डिवाइस, ये आपको सर्च कर लेना है। सर्च करने के बाद यहाँ गेटिंग स्टार्टेड का ऑप्शन आएगा, यहाँ से आपको नेक्स्ट कर देना है। नेक्स्ट करने के बाद दोस्तों सर्चिंग करेगा और ऑटोमेटिक देख सकते हैं उधर वो फ़ोन कनेक्ट हो चुका है। और यहाँ से आपको नेक्स्ट करते जाना है दोस्तों। जैसे यहाँ से हम फिर से नेक्स्ट करेंगे और उधर हमारा फ़ोन कनेक्ट है और वो वहाँ यहाँ का डाटा वहाँ देख सकते हैं कनेक्ट हो रहा है। कॉपी your new device यहाँ से आपको बता रहा है। यहाँ से फिर हम आपको कॉपी कर लेना है। कॉपी करने में दोस्तों आपको यहाँ पर आपके फ़ोन का पासवर्ड डाल देना है, जो भी आप फ़ोन का जो पैटर्न पासवर्ड जो भी रखेंगे वो डालना है आपको। उसके बाद कॉपिंग your account का ऑप्शन आ चुका है और इधर आपका उधर उस फ़ोन पे आपका जो अकाउंट है उस फ़ोन में पूरा कॉपी हो जाएगा दोस्तों। तो थोड़ा सा इसमें समय लगेगा, तब तक वेट कर लेना है दोस्तों। वीडियो की स्किप नहीं करें, नहीं तो आपको समझ नहीं आ पाएगा कि आ, कैसे FRP bypass होगा। तो आपको स्टेप बाय स्टेप मैं बता रहा हूँ। यहाँ से आपको डोंट कॉपी कर लेना है दोस्तों, डोंट कॉपी, फिर यहाँ से नेक्स्ट कर लेना है। यहाँ से हम फिर से नेक्स्ट कर देंगे। नेक्स्ट करने के बाद गेटिंग अकाउंट इन्फो आ जाएगा। फिर यहाँ देख सकते हैं गूगल सर्विस हमारा आ चुका है। इसके बाद यहाँ से दोस्तों गूगल सर्विस को यहाँ से नीचे से एक्सेप्ट कर लेंगे। एक्सेप्ट करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर सेटअप स्क्रीन लॉक का ऑप्शन आ रहा है। यहाँ पर दोस्तों उस फ़ोन का जो पासवर्ड था उस पासवर्ड को आपको यहाँ पर डाल लेना है। तो हम ये डाल दे रहे हैं। यहाँ से हम नेक्स्ट करेंगे और यहाँ पर इंटर your pin again बोल रहा है, आपको फिर से एक बार और फिर से डाल लेना है वहाँ का जो पासवर्ड था, आप सेम पिन डाल लेना है आपको। इसके बाद दोस्तों आपका ये सेटअप स्क्रीन लॉक ये जो ऑप्शन है दोस्तों इसको आप इस, आपको स्किप कर लेना है क्योंकि ये इस फ़ोन का पासवर्ड है। तो यहाँ पर हम स्किप कर लेते हैं। स्किप करने के बाद दोस्तों ये चेकिंग लेगा। चेकिंग करने के बाद यहाँ पर वॉइस असिस्टेंट का है ऑप्शन आ गया, तो इसको हम स्किप कर लेते हैं।
स्किप करने के बाद दोस्तों ये अगला ऑप्शन आ जाएगा यहाँ पर नो थैंक्स का। नो थैंक्स करने के बाद गेटिंग योर फ़ोन रेडी का ऑप्शन आएगा और आपका ये सेटअप के लिए तैयार हो जाएगा दोस्तों। तो थोड़ा सा एक आध मिनट का इसमें भी समय लगेगा आपका, ये एक दो मिनट का लगभग समय लग सकता है। देख सकते हैं ये हम स्टार्टिंग पे आ गए। यहाँ से हम फिर से आपको स्टार्ट कर लेना है, नेक्स्ट कर लेना है, फिर से नेक्स्ट कर लेना है दोस्तों। फिर यहाँ पर गेटिंग योर फ़ोन रेडी का ऑप्शन आ गया है। फिर इसके बाद हम यहाँ पर डोंट कॉपी कर लेंगे दोस्तों। डोंट कॉपी करने के बाद आपको अकाउंट ये देख सकते हैं अकाउंट एडेड दोस्तों हमारा जो अकाउंट था सक्सेसफुली एडेड हो चुका है। अब यहाँ से हम नेक्स्ट करेंगे। नेक्स्ट करने के बाद हमको इसको सेटअप कर लेना है दोस्तों। देख सकते हैं गूगल प्ले सर्विस भी आ चुका है। आगे बढ़ेंगे। आगे बढ़ने के बाद भी यहाँ से हम इसको फिर से स्किप कर लेंगे। इसको हम स्किप कर देते हैं। फिर यहाँ से कंटिन्यू करेंगे दोस्तों। ये यहाँ से नो थैंक्स करेंगे दोस्तों। ऐसा करने के बाद आपका फ़ोन कंप्लीट FRP bypass हो गया दोस्तों। अगर वीडियो अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक शेयर कमेंट करें। तो देख सकते हैं दोस्तों हमारे ये फ़ोन सेटअप हो चुका है। तो दोस्तों अभी के लिए इतने ही, मिलते हैं कि अगली अगली टॉपिक के साथ नए वीडियो पे। और दोस्तों ये जो मेथड बताया हूँ आप वीवो के बहुत सारे मॉडल में ये वर्क करेगा। आप इस मेथड से दूसरे मॉडल को भी FRP bypass कर सकते हैं। तो thanks for watching, subscribe my channel.